नमस्कार दोस्तों मैं सीमाड़ेमन मेरे इस यूडूब चल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ दोस्तों लाग कुशिश करने के बावजुद भी हमें सरकारी नौकरी नहीं प्राप्त होती है एक अच्छी जौब हम नहीं प्राप्त करते हैं हमारी क्वालिफिकिशन तो बहुत अच्छी होती है लेकिन फिर भी कई अर्चने हमारे मार्ग में आती है जिससे हमें सक्सस नहीं प्राप्त होती है आज मैं आपको इस वीडियो में दस अच्छुक उपाई बताऊंगी यदि उन उपाईों में से आपने एक या दो उपाई आज की समय में हमारे देश में युवा शिक्षित होने के बावजुद भी बेरुजगार की समस्या से जूंज रहे है समय पर युवाओं को नोकरी ना मिलने पर पर परिवार का आर्थिक संतुनन तो बिगड़ता ही साथ में बेरोजार विक्ती मानसिक रूप से विक्रत भ पर भी चला जाता है इसके प्रमुक कारण हो सकते हैं हम महनत तो बहुत करते हैं लेकिन हमारे कुंडली दोश ग्रह दोश के कारण भी हमारे मार्ग में कई अर्चने आती हैं जैसे कि हमारे कुंडली दोश में मांगलिक दोशो नक्षत्र दोशो कालसर्ब दोशो इस तरह क की चांसे बहुत कम बनती है हमारे जीवन में और यदि आपके राहु दोश, कितु दोश, शनी दोश हो, मंगल दोश हो तो भी आपके जीवन में आप प्रियास तो बहुत अधिक करते हैं लेकिन आपको सकसेस नहीं प्राप्त होती है इसके लिए हमें जोतिश का सारा अवस् करवाना चाहिए ताकि आप ये जान पाए कि आपके जीवन में किस ग्रह के कारण आपको सफलता नहीं प्राप्त हो रही है और उसके लिए आप क्या उपाए अपनाए वैसे तो मैं आपको दस अचुक उपाए बता रही हूँ यदि इन में से आपने एक या दो उपाए भ कर शनी देव को सरसो के तेल और काले तेल अर्पित करे और उनके बीज मंत्र ओम शम शनिष्ट्राय नमा का मंत्र का जाप करे यथावत संभव हो जहां तक यानि कि एक माला तो आप फेरे ही अर्था एक सो आठ बार इन मंत्रों का जाप यदि हाप हर शनिवार के दिन शाम के समय करेंगे तो आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी आप जो भी जॉब के लिए अपलाई कर रहे हैं उसमें आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी दूसरा उपाय है साथ तरे के अनाज मिला कर आप अपने उपर से साथ वार फेर ले और थोड़ा थोड़ा करके सुबह सुबह पक्षियों को खिलाना इसे शुरू कर दे इससे ग्रहे दोश शान्त होते हैं और आपके कुंडली में यदि किसी पर प्रकार का कोई दोश हो तो उससे भी मुक्ति प्राप्त होती है और आपको सकसेस के चांसेस आपके जीवन में भड़ती है और आप पाएंगे दोस्तों तीसरा उपाए है आप अपने पूजा इस्थान पर हुड़ते वे हनमान जी का फोटो लगाए और उनकी अरादना करना प्रारम कर दे आपके नौकरी के द्वार शीगर ही खुलने लग जाएंगे हनमान जी की पूजा का अरादना करने से आपको सफलत अवश्य प्राप्त होगी दोस्तों चौथा उपाए है पीपल के पेड में आप जल चड़ाने से सभी देवता वे आपके जो पित्र देव होते हैं वे बहुत जल्दी प्रसन होते हैं इसलिए रोजाना पीपल के पेड पर आप जल चड़ाएं शनिवार के दिन पीपल के नीचे आप सरसो के तेल का दीपक भी जलाएं और अपने पित्र देव को याद करते हुए आपके मन में जो भी असी मिच्छा है उसे दोहराते हुए यदि आप प्रात्ना करेंगे तो अवशे ही आपको सक्सेस अवशे प्राप्त होगी दोस्तों इस तरीके से आप छोटे- उपाई अपना कर अपने जीवन को साकार कर सकते हैं पाचवाँ उपाई है किसी भी दिन पानी वाले कुए में आप थोड़ा सा दूर डाले इस बारे में किसी को भी आप नहीं बताए यह उपाई आप चुकचाप करें इन में से कोई से भी उपाई है उनका आप जिक्र कि योग बनते हैं इसलिए इन उपाईों को आप चुकचाप ही करें तो यह आपकी जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों आप छटा उपाई है प्रतिक सोंबार को आप शिवलिंग पर दूद और पानी चड़ाएं और साथ में थोड़े से चावल और नौकरी के लिए सक्सेस अवश्य प्राप्त करवाएं बोलेनाजी की क्रपा से आपको नौकरी में आने वाली सभी अर्चने आपके दूर हो जाएगी साथवा उपाई है प्रतिक माह में पहले सोंबार को एक सफेद कपड़े में थोड़े काले चावल बांध कर आप मा काल के मंदिर में जाकर उनके चड़नों में अर्पित कर दें इस प्रियोग से नौकरी में आने वाली अर्चने बहुत जल्दी दूर होती है और आपको एक अच्छी नौकरी मिलेगी दोस्तों आठवा अचुक उपाय है कि नौकरी के लिए इंटर्वी के जाते समय आप एक न निम्बू को आप अपने बैग में रख लीजिए और इंटर्वीयों के साथ में आप लेके जाए इस प्रियोग से करने से आपको अवश्य ही सफलता प्राप्त होगी एक अच्छुक टोटके रहते हैं ये एक अच्छुक उपाय रहते हैं यदि हम इन उपायों को आपने एक निम्बू लिया है उसके चार पार्ट आपने कर लिये हमारी चारों दिशाएं होती है उन चारों दिशाओं में आप एक टुकडा फैक दीजिए और बिना मुड़े वापस घर पर आ जाईए इस प्रियोग को आप महीने के शुक्ल पक्ष में किसी भी दिन कर श साधन हो सकता है दोस्तों इस टोटके के दोरान नौकरी में आने वाली सभी अरजने दूर होती है व्यापार में भी व्रदी होती है यदि आपके व्यापार में भी व्रदी नहीं हो रही है तो इन उपायों को आप व्यापार के लिए भी अपना सकते हैं यानि कि करियर में साथ हनवान जी को अपनी नौकरी की अरदास लगाए यदि संभा हो सके तो प्रते दिन हनवान जी के चर्णों से सिंदूर लेकर अपने माथे पर यदि आप दिलक लगाएंगे तो भी आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा दोस्तों यह अचूक उपाय थे दस अचूक मैंने आपको पता हैं इसके अलावा आप यदि इंट्रूवर देने जा रहे हैं तो आप घर से निकलने से पहले घी दही और शक्कर खा कर आप निकले और निकलने से पहले आप सबसे पहले अपना बाया पाउं घर से बाहर निकाले उसके पश्याति आप अपने घर से प्र मेहनत तो करते हैं लेकिन फिर भी सकस्स आपको नहीं प्राप्त होती है तो इन अच्चुक उपायों में से आप किसी भी तरह के कोई भी उपाय अपना कर पूरी शद्दा और विश्वास के साथ यदि उपाय करेंगे तो 100% आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी दोस्तो यदि आपको वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक जरूर करें और दूसरों के साथ भी शेयर अवश्य करें दोस्तों और यदि आप इस चैनल पर नए आये हैं तो इसे आप सब्सक्राइब करके जरूर रखे ताकि आने वाला नेक्स वीडियो आप तक जल से जल च्पाई दोस्तों और कमेंट्स के दोरा अपने आप सुझाओ भी मुझे जरूर बताएं ताकि आने वाला नेक्स वीडियो में आपके लिए बहुत अधी बैटर से बैटर ला सकूं तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में कोई इंटरस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लि कर दो कर दो